अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद शुमाम और मैं आपका वेलकम करता हूँ हमारे channel Redon-22 Game Development Studio में। तो आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है What is Blueprint class. तो जिस तरह से प्रीवियस वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि Blueprint लेवल क्या होता है, उसमें सारे एक्शन को परफॉर्म करके हमने देखा था, तो आपको उम्मीद है कि समझ में आ गया होगा। तो अच्छा, एक मैं एक चीज़ मैं ये भी क्लियर कर दूं कि बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि कुछ कमेंट्स के मैं नेक्स्ट वीडियो में जवाब नहीं दे सकता। उसकी वजह ये कि मैं जो है तीन चार वीडियो एक ही दिन में एक साथ रिकॉर्ड कर लेता हूँ और फिर उसको एक स्पेसिफ़िक टाइम के ड्यूरेशन में उसको अपलोड कर देता हूँ। तो नेक्स्ट वीडियो में उसका जवाब नहीं दे सकता, वरना तो पॉसिबल होता तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ही जवाब दे देता। मगर जैसे ही मैं जब वीडियो रिकॉर्ड करने बैठूंगा तो कुछ वैलिड कमेंट्स होंगे तो मैं उनका जवाब आपको जब नेक्स्ट वीडियो रिकॉर्ड करने बैठूंगा तो उसमें भी दे दूंगा और कमेंट सेक्शन में भी जैसा भी पॉसिबल हुआ तो मैं उसको दे दूंगा। तो चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आ, हम लोग आज डिस्कस करेंगे कि What is Blueprint class. तो देखें, Blueprint क्लास को हम क्यों यूज़ करते हैं कि जब भी आपको कोई ऐसा मैकेनिज़्म यूज़ करना है अपने Game में जिसको आपको क्या करना है, बार बार रिपीट करना है। मिसाल सबसे अच्छी एग्जांपल, जैसे आप एक एनिमी बना रहे हैं तो आप अब मुझे बताएं कि वो एनिमी को आप क्या अलग अलग सब सब की सब एनिमी की क्या अलग अलग कोडिंग करेंगे? अगर हज़ार हज़ार एनिमी आपने बनाया है तो आप क्या हज़ार एनिमी की अलग अलग कोडिंग करेंगे, उसके एनिमेशन और उसके जो मैकेनिज़्म है उसको अलग अलग कर चलाएंगे? तो बिल्कुल भी ऐसा गलती भी मत करिएगा। अब आप क्या करेंगे, उसके लिए एक क्लास बना लेंगे कि भाई उसमें आप सारी कोडिंग एनिमेशन वगैरह दे दी। तो अब क्लास में क्या होगा कि आप चीज़ों को बार बार यूज़ कर सकते हैं। अब जिस तरह से अब अब आप एफ पी एस Game के लिए काम कर रहे हैं तो आपको क्या करना है भाई कि मुझे जो है चार पांच गन मुझे यूज़ करना है, ठीक है। अब चार पांच गन को आपने यूज़ किया है तो उसमें कुछ आपने एक मैकेनिज़्म बनाया है पिकअप का। तो क्या वेपन पिकअप, हर जो वेपन है उसके लिए क्या आप अलग अलग वो करेंगे कि इसके लिए वो अलग आएगा, इसके लिए अलग क्लास आएगा? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हम Blueprint क्लास में जो है इस चीज़ को आसान कर लेते हैं कि मैं अगर मुझे एक ही टास्क को बार बार परफॉर्म करना है तो मैं क्या करूँगा, सिंपल उसको Blueprint क्लास में बना लूँगा। तो ये बात आपको समझ में आ गई। तो अभी देखें, आ, मैं आपको आ, जैसे प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि वही चीज़ वही काम मैं Blueprint क्लास में करके दिखाऊंगा कि जब भी मैं इसके ऊपर ओवरलैप करूं तो ये लाइट को ऑन करे और ये ऑफ़ करे। तो अब यही सेम काम मैं बिल्कुल Blueprint क्लास में करके दिखाऊंगा आपको, ताकि आपको इससे आइडिया हो सके। अब देखिए आपको क्या करना है, सिंपल यहाँ पे अपने कंटेंट ब्राउज़र में राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जाना है Blueprint क्लास में। अब यहाँ से क्या कर सकते हैं, अपने Blueprint क्लास को क्रिएट कर सकते हैं।
और यहाँ नीचे से भी Blueprint क्लास को आप क्रिएट कर सकते हैं जैसा भी आपको पॉसिबल हो। मगर यहाँ पे जो कुछ बेसिक्स एसेट्स हैं जिनको हम बार बार यूज़ करते हैं तो यहाँ पे वो प्रोवाइड करते हैं। तो Blueprint क्लास ओपन करते हैं। अच्छा, इसके बाद आपको यहाँ पे जैसे आप Blueprint क्लास को क्रिएट करेंगे तो आपको कुछ क्लासेस, कुछ जो है टेम्पलेट्स वगैरह मिलेंगे। अभी आप देख रहे हैं कि इतने सारे टेम्पलेट्स और ये सारी चीज़ें क्या है, आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो ये बिल्कुल सारी चीज़ों को मैं एक एक करके बिल्कुल ब्रीफ में डिफ़ाइन करूँगा ताकि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएँ। अभी फ़िलहाल जो हम यूज़ करेंगे वो एक एक्टर यूज़ करेंगे। अच्छा, मैं एक्टर को थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे दूँ। Blueprint एक्टर जो हम यूज़ करते हैं वो इसमें जो है बिल्कुल खाली, कोई भी ऐसा जो बाय बिल्ट बाय डिफ़ॉल्ट जो है कोई भी ऐसे एसेट्स वगैरह इसमें मौजूद नहीं होते, मगर इन सारी चीज़ों में कुछ बेसिक एसेट्स वगैरह पहले से मौजूद है ताकि हमारा काम आसान हो सके। तो चलें, अभी फ़िलहाल मैं ब्लू एक्टर को यूज़ करूँगा और इसका मैं नाम दे दूँगा पॉइंट लाइट, ठीक है, पॉइंट लाइट। अच्छा, दूसरी बात ये कि जब भी आप अपने वर्क स्पेस में काम कर रहे हो तो आप यहाँ से साइड में बटन देख रहे होंगे सेव ऑल का, तो यहाँ से चीज़ों को सेव भी करते रहें। तो अक्सर ऐसा होता है कि कभी कोई ऐसा मसला हो जाता है कि जिससे सिस्टम आपका ऑफ हो जाता है, तो हो सकता है कि जो भी काम आपने किया हो वो डेटा आपका लॉस हो जाए। वैसे तो यहाँ पे हर आ, कुछ टाइम बाद यहाँ पे ऑटो सेव होता रहता है, लेकिन आप फिर भी यहाँ से सेव करते रहें अपने प्रोजेक्ट को ताकि आपका डेटा लॉस ना हो। चलें, अब यहाँ पर आपको क्या करना है, सीधा डबल लेफ़्ट क्लिक करके इसको ओपन कर लेना है। अब ये आपको एक तरह का यही यूज़र इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा Blueprint क्लास का। तो यहाँ पे ये हमारे पास व्यू पोर्ट है, ये कंस्ट्रक्ट स्क्रिप्ट है और यहाँ पे इवेंट ग्राफ है। तो अभी फ़िलहाल ये मैं इस चीज़ को डिस्कस नहीं करूँ, ये सारी चीज़ें क्या है और किस लिए यूज़ कर किस लिए यूज़ किया जाता है। तो ये बिल्कुल ये भी चीज़ मैं, मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बिल्कुल ब्रीफ में डिफ़ाइन करूँगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर एक पॉइंट लाइट लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक बॉक्स कोलिजन लेना है। अच्छा अच्छा बॉक्स कोलिजन लेने के बाद आपको यहाँ पे इसको थोड़ा सा स्केल कर लेना है ताकि सॉरी थोड़ा सा ये स्केल कर लें ताकि इसमें आसानी हो। हम्म। अब देखें, मैंने यहाँ पे पॉइंट लाइट लिया है और पॉइंट लाइट के साथ मैंने बॉक्स कोलिजन लिया। बिल्कुल पुराना वाला काम। बॉक्स कोलिजन क्यों लिया कि जब भी मैं इस बॉक्स से कोलाइड करूँ तो ये क्या हो, लाइट जो है हमारा विजिबल हो और क्या हो जाए, एक बार विजिबल हो और एक बार इसकी विजिबिलिटी गायब हो जाए, ख़त्म हो जाए। तो अच्छा, एक चीज़ मैं और ये करता हूँ कि इस लाइट का जो कलर है उसको मैं थोड़ा सा ब्लू कर दूँ ताकि आपको आइडेंटिफाई करने में आसानी हो।
ठीक है। अच्छा, इंटेंसिटी भी थोड़ी सी बढ़ा देता हूँ ताकि आपको लाइट की नज़र आए। अब देखें क्या करना है आपको कि यहाँ पे इवेंट ग्राफ में जाना है। अब देखें यहाँ पे तीन इवेंट है कि बिगिन प्ले और उसके साथ है एक्टर बिगिन ओवरलैप। तो अभी जो हम काम कर रहे हैं वो काम कर रहे हैं जब एक्टर हमारा क्या हो, ओवरलैप हो, तभी इवेंट को स्टार्ट हो, तभी इवेंट क्या हो, स्टार्ट हो। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आप देख रहे होंगे यहाँ पे पॉइंट लाइट है, इसको सीधा ड्रैग एंड ड्रॉप करना है ताकि मैं इसका रेफरेंस यहाँ से कॉल करवा सकूँ। अच्छा, अक्सर ऐसा होता है जब मैं भी इसमें Blueprint Programming काम करता हूँ तो कुछ जो हम Blueprint नोड्स वगैरह हैं वो आ, जो आते नहीं है, फंक्शंस कॉल नहीं होते। उसकी वजह ये कि मैं जो है ना रेफरेंस गलत यूज़ करता हूँ। अभी देखें, मान लें कि मैं मुझे क्या चाहिए, टोगल विजिबिलिटी का मुझे फंक्शन चाहिए, तो मैं इस पॉइंट लाइट से रेफरेंस से टोगल विजिबिलिटी को कॉल कर रहा हूँ तो ये टोगल विजिबिलिटी यहाँ पे आ जा रहा है, यहाँ पे कॉल हो जा रहा है। मगर अगर मैं यहाँ से इसको कॉल करूँ तो अब ये टोगल विजिबिलिटी कॉल तो हो रहा है, मगर क्या इसमें रेफरेंस मांग रहा है, कहाँ से कॉल करना है, किसके ऊपर। अब ये देखिए बॉक्स के ऊपर आ गया। अब ये किसका बॉक्स है, कौन सा आ, क्या कहते हैं इवेंट है, तो यहाँ पर ये थोड़ा सा यहाँ पे वो हो जाता है, आ, मसला क्रिएट हो जाता है। तो आपको जब आप आगे जाएंगे तो आपको ये थोड़ी सी चीज़ें और भी ज़्यादा क्लियर होती चली जाएंगी। तो ये आपको ये ओपन करना है और यहाँ पे आपको लिखना है टोगल विजिबिलिटी, ठीक है, और इसके बाद आपको इसके साथ कनेक्ट कर देना है। और दूसरी बात ये कि आप कभी भी कोई भी जैसे आप ये ये लाइन देख रहे होंगे, ये एरो देख रहे होंगे कि कोई भी जो नो जो ये वायर जो मैं कनेक्ट कर रहा हूँ ये हमेशा इस तरह से कनेक्ट नहीं हो सकेगा। जैसे मिसाल के तौर पे अगर मैं इसको मैं अनकनेक्ट कर देता हूँ इस तरह से, अगर आप सोच रहे होंगे कि मैं इसको इस तरह से कनेक्ट कर दूं तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि इसका जो डायरेक्शन है ये वैलिड ही नहीं है। क्यों? क्योंकि जो Blueprint के जो सीक्वेंस है वो किस किसकी तरफ जाता है, आगे की तरफ जाता है। ये मैं आपको और भी साथ साथ समझाता चला जाऊँगा। अच्छा, ये जो वाइट वाला जो ये आप देख रहे हैं कि वायर जो मैंने इसको खींचा है, ये बताता है आपके प्रोग्राम के सीक्वेंस को कि आप किस सीक्वेंस से काम कर रहे हैं। तो आपने क्या किया भाई कि सबसे पहले एक्टर इवेंट बिगिन ओवरलैप का जो वो है अपना इवेंट है वो आपने किसके साथ कनेक्ट कर दिया, इस टोगल विजिबिलिटी के साथ। और आपका रेफरेंस क्या है, किस किस चीज़ के ऊपर एक्शन परफॉर्म हो रहा है, हमारे पॉइंट लाइट के ऊपर। अच्छा, इसके साथ साथ आपको क्या करना है, कंपाइल भी करते रहना है ताकि आपको एरर दिख जाए। अगर कोई एरर होगा तो आपको वो भी दिख जाएगा। अब देखें, ये इसको सेव भी कर लेते हैं साथ साथ।
ठीक है। अब ये वो वाइट वाला जो लाइट देख रहे हैं ये क्या है, Blueprint लेवल का है। और ये यहाँ पे मैं सीधा ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ पे क्या यूज़ कर लूँगा, ये मेरा Blueprint क्लास है। अब देखें इस Blueprint क्लास को मैं मल्टीपल टाइम यूज़ कर सकता हूँ। ये रहा, ये एक, एक बार ये, अच्छा इसको थोड़ा सेपरेट कर लेता हूँ, एक इस कॉर्नर पे, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर और एक मैं यहाँ पर यूज़ कर सकता हूँ। तो अब आप देख रहे हैं कि Blueprint क्लास को मैं मल्टीपल टाइम यूज़ कर सकता हूँ, मगर Blueprint लेवल को मैं मल्टीपल टाइम यूज़ नहीं कर सकता। तो ये देखिए Blueprint बनाने का फ़ायदा, तो बिल्कुल ये देखिए बिल्कुल सेम उसमें वर्क करेगा। ये जैसे जैसे मैं इसके रीजन में आऊँगा और ये इसको ओपन और इसको क्लोज़ करता चला जाएगा। यहीं पर शायद, उप्स, हाँ इसके रीजन में थोड़ा सा मसला हो रहा, मुझे समझ में नहीं आ रहा कि कहाँ पर है। हाँ ये रहा। तो देखिए बिल्कुल जितने भी मैंने Blueprint को यूज़ किया था तो वो बिल्कुल सेम वर्क कर रहा है और मैं इसको मल्टीपल टाइम यूज़ कर सकता हूँ। अब देखें अगर मैं इस इन सारे Blueprints को मैं अगर नेक्स्ट लेवल में यूज़ करना चाहूँ, इस चीज़ को तो मैं नेक्स्ट लेवल में यूज़ नहीं कर सक रहा था, मगर मुझे नेक्स्ट लेवल में यही Blueprint क्लास को यूज़ करना है। तो आप क्या करेंगे, न्यू लेवल ओपन करेंगे डिफ़ॉल्ट और उसको सेव कर लेंगे। अब देखें अब इस चीज़ को भी मैं क्या कर सकता हूँ, अपने दूसरे लेवल में भी इस चीज़ को मैं यूज़ कर सकता हूँ। अब मैं यहाँ पे इसको प्ले करता हूँ तो देखें अभी यहाँ पे हमारे पास नया आ गया। तो ये देखिए बिल्कुल ये सेम वही वर्क कर रहा है जो मैं पिछले लेवल में वर्क मैंने इसमें फंक्शनैलिटी दी थी और ये वर्क कर रहा था। देखिए बिल्कुल सेम वर्क कर रहा है। तो अब आपको यहाँ पे डिफ्रेंशिएट हो गया होगा कि Blueprint क्लास और Blueprint लेवल को किस तरह से यूज़ करते हैं, किन पर्पसेस के लिए यूज़ करते हैं, और इन दोनों का आ, मतलब काम वर्क फ्लो आपको समझ में आ गया होगा कि कहाँ पर क्या चीज़ें यूज़ करनी चाहिए। अगर अब भी आपको ये चीज़ें इन चीज़ों में कन्फ्यूज़न हो आ, या आपको समझ में ना आ रही हो कोई बात, तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में सवाल कर सकते हैं, हमें डीएम भी कर सकते हैं। मुझसे पॉसिबल हुआ तो मैं आपको फ़ौरन जवाब दे दूँगा, वरना तो अगर आपका वैलिड सवाल हुआ तो मैं उसके ऊपर एक अलग से वीडियो बना दूँगा। तो इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और और अभी जो मैं अभी वीडियो स्टार्ट कर रहा हूँ ये बिल्कुल Blueprint अभी Blueprint Programming की जो fundamentals हैं उनमें उनके ऊपर वर्क करेंगे हम। तो हमारे साथ हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें और सपोर्ट करें हमारे चैनल को, क्योंकि मुझे और मेरी पूरी टीम को आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अब तक के लिए इतना ही, अल्लाह हाफ़िज़।